मैं अभी यहाँ संयुक्त सचिव हूँ और विगत 40 सालों से यहाँ जुड़ा हुआ हूँ। तो इस बार ये दशहरा कमेटी स्टार्ट हुई थी 1955 में और इसको स्टार्ट करने वाले उस समय के मशहूर होटल पाल होटल के मालिक जो बख्शी राम गांधी जी हैं, उन्होंने अपने भाई और पांच मित्रों के साथ इस काम की शुरुआत किया था उन्होंने। और आज देखिए ये इतना फल फूल रहा है कि कुछ कहना नहीं है। बाद में उनके लड़के मिस्टर तिलक राज गांधी, जो कि इस, इस कमेटी के महासचिव भी थे, और अभी उनकी करीब तीन चार महीने पहले उनकी डेथ हो गई है। वो हमेशा से इसके लिए एक्टिव रहे। और इस बार रावण वध में नया कुछ नहीं है, सिर्फ ये राजस्थानी और ये मिथिला के संगम का इस बार जो है ना वेशभूषा में बनाया गया है। तो इसी वेशभूषा में इस बार रावण जलेगा। आतिशबाजी का इंतजाम आप देख ही रहे हैं। और कुछ जानना हो तो पूछिए।
मिथिला और राजस्थानी का संगम, ये इसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताइए कि ये किस तरीके का संगम है, क्योंकि मिथिला, बिहार, राजस्थान।
जी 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 हाँ, इसलिए कि हर बार कभी राजस्थानी वेशभूषा, कभी पंजाबी वेशभूषा, कभी बिहारी वेशभूषा, इस तरह से होता था। इस बार दोनों का संगम दिखाया गया है।
मतलब रावण को मेघनाथ और कुंभकर्ण को, मतलब मिथिला और राजस्थानी दोनों।
हाँ, उन राजस्थानी की वेशभूषा में डाला गया है।
इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में कौन-कौन आ रहे हैं, विशिष्ट अतिथि के रूप में कौन-कौन आ रहे हैं?
मुख्य अतिथि के रूप में हर वर्ष यहाँ पे गवर्नर साहब होते हैं और सीएम होते हैं, ये लोग सब लोग आ रहे हैं यहाँ पे और उनकी उपस्थिति ये प्रतिवर्ष मतलब सुनिश्चित रहती है। इस बार भी उनका जो है ना यह कंफर्मेशन आ गया है और वो रहेंगे इस बार।
रावण की लंबाई क्या है, ऊंचाई क्या है,
रावण की लंबाई इस बार 80 फीट दी गई है।
हर वर्ष कितनी वर्ष फीट की होती
हर हर बार सत्तर पचहत्तर फीट हुआ करता था, इस बार पाँच फीट को जो है ना बढ़ाया गया है। रावण की लंबाई आपको 80 फीट है और मेघनाथ की लंबाई 75 है और यह ये, ये कुंभकर्ण का ये सत्तर है।
अच्छा, पिछले बार देखा गया था कि हवा का तेज झोंका आया तो रावण और मेघनाथ भी गिर गिर गए थे। इस पर क्या उस तरीके की व्यवस्था कैसे की गई है ताकि किसी भी तरीके की चूक ना हो?
<laughs> जी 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 आपने जो सवाल किया ना वो देखिए, पिछली बार क्या वो पिछली बार नहीं हुआ था, उसके पहले हुआ था। वो काफ़ी बारिश होने की वजह से मिट्टी काफ़ी गीली हो गई थी और उसके वजह से वो बांस को संभाल नहीं सकी, उसका लोड नहीं संभल सका और जिसके वजह से रावण नीचे गिर गया था। लेकिन इसका समुचित व्यवस्था कर लिया गया है। इस बार जो है जहां रावण, मेघनाथ, कुंभकर्ण खड़े होते हैं उसके चारों तरफ जमीन के अंदर पूरा ढलाई किया गया है और उसमें मतलब लोहे का जो ये थी होता है, क्या बोलते हैं उसको, उसको कसा गया है और उसी में रावण को बांधा जाता है। इस बार इसलिए दो साल से बिल्कुल ये नहीं हो रहा है, इस बार भी सही व्यवस्था है।
रामलीला भी दिखाई जाती है, क्या क्या रामलीला में दर्शाया जाएगा आज?
रामलीला का कार्यक्रम आज नहीं होगा और ये विगत तीन तारीख से ही रामलीला चल रहा है श्री नागा बाबा ठाकुरबाड़ी में। उसके संयोजक हमारे प्रिंस कुमार राजू और आशु गुप्ता जी हैं और उन्हीं के देखरेख में वो कार्यक्रम चल रहा है। और आज ये कार्यक्रम यहाँ होगा, कल वहाँ भरत मिलाप का कार्यक्रम होगा।
आज रावण वध के अलावा भी यहाँ कोई कार्यक्रम रखा गया है? कुछ झांकी या कुछ भी?
आतिशबाजी आतिशबाजी होगी और झांकी आती है। नागाबा ठाकुरबाड़ी से ही पूरी झांकी की टीम आती है। वो टीम पूरा नगर भ्रमण करते हुए यहाँ पहुँचती है और पहुँचने के बाद यहाँ पे मतलब उन्हीं के हाथों के से मतलब मतलब ये ये श्री राम जी के हाथों से ही रावण का दहन होता है।
मुख्य अतिथियों के लिए कौन सा गेट है और आम जनता के लिए कौन सा गेट है और जो विशेष अतिथि है उनके लिए कौन सा गेट है?
मुख्य अतिथि, विशेष अतिथि सबके लिए आपका गेट नंबर एक है जो स्टेट बैंक के सामने है और उसके बाद जितने भी वीआईपी लोग जो आएंगे वो तेरह नंबर गेट है आपका, वो बिस्कोमान के सामने से गेट है उसका।
तेरह नंबर।
अब बाकी के लिए पूरा गांधी मैदान खुला रहेगा, ये, ये सभी गेट खुले रहेंगे, इसलिए कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी।
जिला प्रशासन के द्वारा किस तरीके का सहयोग मिला?
बहुत बहुत सहयोग मिलता है। जिला प्रशासन के ही कारण ये कार्यक्रम सफल होता है। वो लोग इतने प्रॉम्प्ट होते हैं, बहुत एक्टिव रहते हैं, हाई प्रोटोकॉल होता है, जिसके वजह से किसी तरह की दुर्घटना होने की संभावना नहीं के बराबर होती है। उनकी पूरी टीम लगी रहती है।
Gandhi Maidan में दशहरा कमेटी किस तरीके की सुरक्षा की व्यवस्था कर रही है?
दशहरा कमेटी इसमें जैसे रावण वध वगैरह जो होता है उसका होता है, प्लस अपना कुछ स्वयंसेवक लोग रखते हैं जो कि मतलब चारों तरफ अपना घूम के सबको मतलब ये बिठाने का काम हम सब करते रहते हैं। बस
दुर्घटना को लेके क्या सब तरह की इंतजामात हो गए कि किसी भी तरीके की कोई दुर्घटना ना हो?
दुर्घटना
लाइन वाइन ये सब चीज़ों की किस?
सारी व्यवस्था समुचित व्यवस्था रहती है। मतलब Bihar सरकार की सारी टीमें, मतलब अग्निशामक विभाग से लेकर भवन निर्माण विभाग, हर की टीम लगी रहती है और ट्रैफिक डिपार्टमेंट से भी वहाँ से भी सारी टीम लगी रहती है। कहीं कोई दुर्घटना की संभावना नहीं हो सकती है।